नमस्कार। न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम, इतिहास के पन्ने। हिंदुस्तान की राष्ट्रीय आंदोलन, national movement में बहुत नेताओं के नाम आते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से चार बड़े प्रमुख नाम हैं। उनमें से आज के युग में महात्मा gandhi का तो नाम आना ही पड़ता है, क्योंकि अगर सत्ता पक्ष के लोग महात्मा gandhi का नाम ना लें तो वो कैसे अपने आप को लेजिटिमेसी प्रदान कर सकते हैं। सरदार पटेल एक अप्रोप्रिएटेड फिगर के तौर पर डिस्कोर्स में आते हैं। थे नहीं आज के सत्ता पक्ष के नेता, लेकिन उनको अप्रोप्रिएट कर लिया गया है। जवाहरलाल nehru, उनका भी नाम का जिक्र होता है एक डिस्पैरेज करने के लिए, हमेशा अटैक करने के लिए। कोई तो एक काउंटर पॉइंट चाहिए कि पहले उनकी वजह से ठीक नहीं हुआ, हम ठीक कर रहे हैं, तो nehru का नाम उस तरह से आता है। चौथे जिस इंसान के बारे में, जिस नेता के बारे में मैं बोल रहा हूं कि बहुत ही प्रमुख चार स्तंभ जो हम मान सकते हैं national movement के, उनका नाम नहीं लिया जाता। क्यों नहीं लिया जाता, मैं आप पे छोड़ देता हूं उसका जवाब देने के लिए। वो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो आज हम उनके बारे में बात करेंगे। और हम बात क्यों करेंगे, क्योंकि अभी हाल में एक नई किताब आई है, मौलाना आज़ाद A Life. लिखने वाले का नाम है s irfan habib, और वो हमारे साथ आज, इरफान भाई हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे बहुत ही वरिष्ठ इतिहासकारों में से हैं, हमारे मित्रों में से रहे हैं बड़े कई दशकों से। तो इरफान भाई, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आपको इस महत्वपूर्ण किताब के लिए बहुत बहुत बधाई।
बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
मेरा पहला सवाल जो है आपसे बातचीत करने का, मौलाना आज़ाद के बारे में क्या थे, कहाँ से आए थे, उसके बारे में तो मोटे तौर पे हिंदुस्तान के बहुत लोग जानते हैं, लेकिन हम उस सेक्टर की बात करते हैं जो आज के तारीख में इग्नोर्ड है या फिर बिल्कुल ही सिंपलिस्टिकली चलाया जा रहा है, वो है education. मौलाना आज़ाद हिंदुस्तान, आज़ाद हिंदुस्तान के पहले education मिनिस्टर थे। उनके कुछ जो इनिशिएटिव्स थे, कुछ जो पॉलिसीज थे, उनको बिल्कुल पायनियरिंग माना जाता है। ना सिर्फ पायनियरिंग की क्योंकि वो आज़ाद हिंदुस्तान के पहले education मिनिस्टर थे, लेकिन वो भी क्योंकि उस युग के कॉन्टेक्स्ट में बहुत ही रिवोल्यूशनरी आइडियाज थे। रूरल बच्चों की, खासतौर से लड़कियों की पढ़ाई, उस पर उन्होंने फोकस किया। एडल्ट इलिटरेसी को उन्होंने टारगेट किया। फ्री एंड कंपलसरी education बच्चों के लिए चौदह साल तक की जो उनकी बात थी।
सेकेंडरी education को कैसे डाइवर्सिफाई किया जाए, और फाइनली जो संस्थाएँ बनाई गई, जो इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क, ना सिर्फ education, education को सिर्फ उन्होंने कॉलेज स्कूल के कॉन्टेक्स्ट में नहीं देखा, लेकिन उससे बाहर भी समाज में किस तरह से हो सकता है। तो यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन तो आई, उसके साथ साथ कई सारे कल्चर एरिया के उन्होंने अकेडमीज को भी सेटअप किया था, संगीत नाटक अकेडमी, इस तरह के बहुत सारे उन्होंने किए थे। तो बतौर एजुकेशनिस्ट आपने इनके ऊपर इतना अध्ययन किया है, इतनी बड़ी महत्वपूर्ण किताब लिखी है, तो एजुकेशनिस्ट के तौर पे मौलाना आज़ाद को कैसे हिंदुस्तान में आज के कॉन्टेक्स्ट में हमें याद रखना चाहिए?
देखिए, मेरी इस किताब को लिखने का मकसद यही था जो आपने अभी अपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि मौलाना एक इतने महत्वपूर्ण फिगर हैं और उनका नाम या उनका काम सब लोगों को मालूम होना चाहिए होना चाहिए था।
लेकिन आज नहीं होता है।
लेकिन अफसोस की बात ये कि हम ज़िक्र भी नहीं करते। और वो मिनिस्टर ऑफ education ही नहीं थे, वो minister of education, science and culture, तो उनके पास तीन मिनिस्ट्रीज थी, ये तो बाद में डिवीज़न हुआ है। तो उनकी उनकी ज़िम्मेदारी कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, बोला education तो था ही। दूसरा ये कि हमको ये भी ख्याल रखने की ज़रूरत है कि जब मौलाना ने टेक ओवर किया एज ए मिनिस्टर, उस वक्त हिंदुस्तान की हालत क्या थी, इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकली।
हम्म।
डिवीजन हुआ देश का, वायलेंस हुई, बहुत लोग डिस्प्लेस हुए, बड़ी तादाद में लोग उस तरफ से इधर आए। जो लोग आए वो बुरे हाल में थे, खाने पीने के लिए तो ज़ाहिर है कि नहीं था, रहने के लिए घर नहीं थे, उनके पास उनके बच्चों की education का भी ज़रिया नहीं था।
हम्म।
और क्योंकि मौलाना मिनिस्टर ऑफ education थे, तो पहला मकसद, अब उन्होंने अपनी बहुत सी स्पीचेस में ये कहा है कि हमें आज एक बाम की ज़रूरत है, हाँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों की के जज्बात जुड़े हुए हैं उन सब चीज़ों से जिनसे वो गुज़रे हैं, तो और उनको बहुत सी ज़रूरतें हैं जो हमें उनकी पूरी करनी है।
जी। हम्म।
तो उसमें education एक बड़ा इम्पोर्टेंट मसला था। एक कमेटी भी बनी थी उस उस वक्त, और उस कमेटी के बहुत सारे लोग थे जो रिप्रेजेंट करते थे उन लोगों को जो हिंदुस्तान आए थे, और उनको बड़ी शिकायतें थीं, अब वो तादाद लाखों में थी कि उनके बच्चों के एडमिशन नहीं होते थे।
जी।
तो मौलाना ने बाकायदा मेहरचंद खन्ना, जो आज मेहरचंद खन्ना मार्केट यहाँ पर है, वो उस वक्त लोधी या बिल्कुल है, वहीं पर है।
जी। दिल्ली में जवाहरलाल nehru स्टेडियम के पास में है, लोधी कॉलोनी के भी बिल्कुल लगा हुआ।
वो उस वक्त मिनिस्टर थे इस डिपार्टमेंट के, रिहेबिलिटेट करने के लिए लोगों को, उनको जिम्मेदारी सौंपी गई और एक कमेटी बना के उसमें बहुत सा काम हुआ।
जी।
ये एक शुरुआत मौलाना ने की। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका इमोशनली वो कितना इन्वॉल्व थे इस पूरे प्रोजेक्ट में। वो जानते थे कि पार्टीशन अच्छा नहीं है, वो हमेशा उसके ख़िलाफ़ रहे, लेकिन उसके बाद भी जो लोग आए उनके साथ हमदर्दी, उनके उनको रिहेबिलिटेट करना, education उनको बच्चों को देना, ये उन्होंने प्रोजेक्ट। दूसरी चीज़ जो आज इम्पोर्टेंट है और अफसोस की बात यह है कि वो इम्पोर्टेंट क्यों है, होने नहीं चाहिए थी। मौलाना ने अपनी शुरू की स्पीचेस में 47, 48, 49 केप की मीटिंग्स में बार बार दोहराते थे कि हमारा हिंदुस्तान एक ऐसा हिंदुस्तान रहा है जिसमें एक्सक्लूसिविटी बहुत थी, जिसमें एक बड़ा तबका हमारी पॉपुलेशन का इन सब चीज़ों से बड़ा दूर था। साइंस, education, कल्चर, उसमें उनका कोई रोल ही नहीं था। अंग्रेज़ हुकूमत थी जो नहीं चाहती थी कि वो education education ऐसी हो, उतनी education हो जितनी education उनको अपने अंपायर को चलाने के लिए ज़रूरत है।
ज़्यादा ज़्यादा पढ़ें, ज़्यादा समझदार हों।
आम आदमी की education का उनसे कोई ताल्लुक नहीं था।
मतलब मिडिल और लोअर लेवल में जो क्लर्क्स और जो उनकी पोस्ट थी वहाँ उसको सर्विस करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। तो मौलाना ने मौलाना ने ये इंक्लूसिव education का पूरा एजेंडा
जी।
अपना स्टार्ट किया और उसमें कोशिश ये किया कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को education में या education के प्रोजेक्ट में शामिल किया जाए। एडल्ट लिटरेसी की बात आज तक हो रही है, अभी भी बड़ी तादाद में लोग एडल्ट इलिटरेट हिंदुस्तान में हैं। और उस वक्त जब मौलाना ने टेक ओवर किया उस वक्त तो 85 परसेंट पॉपुलेशन इलिटरेट थी और मौलाना के पास बजट भी एक करोड़ का था, पैसे नहीं थे।
जी। जी।
जब छोड़ा उस वक्त तीस करोड़ था। तो ये सब कोशिश करके हुआ। दूसरा, जेंडर के इशू पर मौलाना वाज वेरी सेंसिटिव कि उन्होंने कहा कि भाई हमारी मुल्क की जो औरतें हैं, लड़कियां हैं, उनको तालीम उनके लिए बहुत ज़रूरी है।
हम्म। जी।
और जो बात उन्होंने उस वक्त कही, आज के फेमिनिस्ट उससे एग्री नहीं करेंगे।
हम्म।
मैंने अपनी किताब में भी एक फुटनोट डाला था इसीलिए कि भाई मौलाना कहते थे कि आप एक लड़की को पढ़ाएंगे तो एक पूरे परिवार को पढ़ाएंगे, क्योंकि लड़की की ज़िम्मेदारी बच्चों को पढ़ाने की, उनकी देखभाल करने की, उनको एजुकेशनली
हम्म। मतलब आज के फेमिनिस्ट डिसएग्री करेंगे क्योंकि वो बोलेंगे कि ये जेंडर टाइप कास्टिंग हो रही है, कि ये महिलाओं का ये रोल है, लेकिन मेरे ख्याल से मौलाना अपने समाज की रियलिटी को रिफ्लेक्ट करके आर्टिकुलेट कर रहे थे।
पालने की होती है। वो इसलिए इसलिए करेंगे, हाँ, या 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 हाँ, तो बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, वो उस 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 पीरियड की रियलिटी को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। उस वक्त over the years we have changed, we have started looking at things differently. लेकिन उन्होंने उस वक्त ये महसूस किया कि हमारी समाज में औरतों को पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, एक अच्छी माँ होने के लिए, एक अच्छा घर चलाने वाली एक औरत।
जी।
तो इसलिए सिर्फ मर्दों की की education इम्पोर्टेंट नहीं है, औरतों की भी उतनी इम्पोर्टेंट है। दूसरी चीज़, हाँ,
हम्म, ये जो स्कूल और जो इसकी बात कर रहे हैं, इसके अलावा एक और चीज़, क्योंकि मैं मेरा पर्सनल थोड़ा सा उसमें इन्वॉल्वमेंट रहा है, वो है टेक्निकल education की।
हम्म,
मेरे ख्याल से अक्सर बोला जाता है कि nehru के बारे में कि वो जिन्होंने आई आई टीज़, आई आई एम्स में भी उन्होंने डेवलप बहुत किया, तो टेक्निकल education के बारे में ज़रा।
मैं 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 भी मैं भी उस पे आना, उसी पे आने वाला हूँ। हाँ, मैं ऐसा था कि उन्होंने मौलाना का अपना जो पोजीशन थी वो ये थी, और उस पर भी आज लोग सवाल उठा सकते हैं और उस, उसको कह सकते हैं कि वो गलत थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि गलत थी उस वक्त के हालात से। आज, आज भी एक्चुअली गलत नहीं है।
हम्म,
मौलाना की पोजीशन ये थी, उन्होंने कहा कि भाई हायर education सब लोगों के लिए नहीं होनी चाहिए।
हम्म,
स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट के बाद ऐसी ओपनिंग्स हों कि जो लोग वोकेशनल education में जाना चाहते हैं, जो हाँ, वो उसमें जा सकते हैं।
वो उसमें जा सकते हैं,
यूनिवर्सिटी में आना सब लोगों के लिए क्यों ज़रूरी है? जो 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 बच्चा आगे एकेडमिक करियर अडॉप्ट नहीं करना चाहता है फॉर फ्यूचर, वो आदमी एम ए बी ए क्यों करे?
सही।
वो क्लास ट्वेल्व के बाद he can be skilled and be told how to how to how to be a like person who can bring up his his career, his family. So वो वो ऑप्शन उसके सामने होना चाहिए।
होना चाहिए।
तो उस वक्त भी लोगों ने कहा कि नहीं ये तो गलत है, सबको मौका मिलना चाहिए, हाँ, तो ये सब इश्यूज लोगों ने उठाए।
हम्म,
लेकिन आज अब अगर आप देखें तो आपको ये मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक सच लगती है बात, क्योंकि universities have become almost graduate producing, M A producing, post graduate producing factories.
factories,
It's an industry.
और वहाँ से निकल के कोई नौकरी किसी को मिलती नहीं है।
अच्छा, उसके बाद they add to the numbers of unemployed graduates and post graduates, which means nothing, and then they go for jobs जहाँ पर उस डिग्री के की ज़रूरत ही नहीं है जो उसने हासिल की है, एम ए किया, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से किया हो या पब्लिक यूनिवर्सिटी से किया हो, उस एम ए की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो नौकरी जो कर रहा है वो तो क्लास टेन ट्वेल्व के बाद भी कर सकता था।
जी।
तो ये स्थिति हो गई, इसीलिए हो गई क्योंकि एक बल्क में प्रोड्यूस हो रहे हैं ये डिग्री होल्डर्स जिनके जिनके पास कोई रास्ता नहीं मिलता। तो अगर वो वोकेशनल, ये नहीं है कि वोकेशनल इंस्टीट्यूट्स नहीं खुले,
आज आज के ए- एक हाइपोथेटिकल सवाल पूछ रहा हूँ।
हाँ,
आपने चूँकि मौलाना आज़ाद को इतना अध्ययन किया है, आज एक तरह से आज की सरकार जो है परस्यू करी है कि मेडिकल कॉलेजेस में सीट को you know बढ़ाया जाए, बढ़ाया जाए, बढ़ाया जाए, लेकिन मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पे उतना इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है। तो डॉक्टर निकल रहे हैं, लेकिन डॉक्टर्स को प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर वाले हॉस्पिटल्स नहीं मिल रहे हैं, फैसिलिटीज़ नहीं हैं। तो अगर मौलाना ज़िंदा होते तो वो कैसे इस चीज़ को देखते?
देखिए
उनको लगता कि ये किसी हाँ।
देखिए ये तो ये तो ये तो एक बड़ा हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है और इनका हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस का जवाब देना बहुत आसान नहीं होता। उसमें आप मैं कुछ ना कुछ कह सकता हूँ लेकिन उस, उसका कितना मानी है।
जी। खुश तो नहीं होते, ये तो हम मान ही सकते हैं।
हाँ लेकिन अभी अभी कल की खबर है उत्तर प्रदेश की सरकार ने कहा कि हम अपने सब seventy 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 six districts में मेडिकल कॉलेज खोलेंगे।
जी।
अब ये बताइए if you if you spread so thin तो आप वहाँ पढ़ाने वाले पढ़ाने वाले कौन होंगे? कहाँ से लाएँगे?
टीचर कहाँ से आएँगे?
टीचर कहाँ से आएँगे?
हाँ।
तो ये सब सवाल हैं। तो उन सब सवालों का जवाब तैयार करने से पहले ही आप फैसला कर लें कि आप मेडिकल कॉलेज खोलेंगे।
आप ऑलरेडी जाके आप आईआईटीज में फैकल्टी वैकेंसीज देखिए।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आज के तारीख में एटलीस्ट 50 परसेंट के करीब आईआईटीज और टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस में वैकेंसीज हैं।
तो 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 मेरे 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 हिसाब से ये ये पॉपुलिस्ट मेजर्स हैं। इनको ना हमें सीरियस सिंसियरली लेना चाहिए और ना ये सिंसियरली लिए गए हैं, किसी सरकार ने लिए।
जी। जी।
ये पॉपुलिज्म है प्योर एंड सिंपल इसमें कुछ नहीं है। इसलिए वो ना ये सोच रहे हैं कि इन छिहत्तर मेडिकल कॉलेज के लिए फैकल्टी कहाँ से आएगी, कि उनको मालूम है इसका मकसद क्या है, मकसद इसका वोट है।
जी। जी।
हाँ? तो वो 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 सिंसियरिटी तो है ही नहीं।
अच्छा अब
मौलाना को वोट की तलाश नहीं थी।
सही कहा आपने, मौलाना को वोट की तलाश नहीं थी।
हाँ। या उस वक्त के जितने भी लीडर्स हैं मतलब उनको वोट की तलाश नहीं थी।
हाँ।
वो जो पूरी पॉलिसी, चाहे वो nehru हों, पटेल हों, आज़ाद हों, और लोग हों, वो सब लोग काम कर रहे थे इंडिया को एक नया हिंदुस्तान, सच सही मानों में नया हिंदुस्तान। आज का नया हिंदुस्तान तो जितना, हाँ, आज के नए हिंदुस्तान की फैलेसी हमें मालूम है क्या है, लेकिन उस वक्त तो एक नया हिंदुस्तान था, आज़ाद भारत था कि दूसरी आज़ादी की बात होती है।
एक वैल्यू सिस्टम पे एक नया हिंदुस्तान वो बनाने की कोशिश कर रहे थे। जी जी। वो एक वो एक इंक्लूसिव वैल्यू सिस्टम था आज के युग में एक एक्सक्लूसिव वैल्यू सिस्टम को प्रमोट किया जा रहा है।
हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
education के सेक्टर से हम अलग हटते हैं। एक बेसिक जो दुविधा या ना समझ में आने वाली मौलाना आज़ाद के बारे, ज़िंदगी के बारे में कुछ तथ्य। मौलाना आज़ाद बहुत ही रिलीजियस बैकग्राउंड से थे।
हम्म
उनकी education भी होम education थी। इस्लाम के बहुत बड़े विद्वानों में से माने जाते थे, उन्होंने लिखा भी उसके बारे में बहुत कुछ है।
हम्म
लेकिन फिर भी उनकी जो राजनीतिक जो गतिविधि थी वो एंटी कॉलोनियल भी उतनी ही थी जितनी एंटी कम्युनल।
हम्म,
तो ये एक सवाल उठता है कि ये एक तरह से रोल मॉडल हो सकते थे कि आप धार्मिक हो भी सकते हैं, लेकिन आप साथ साथ सेक्युलर भी हो सकते हैं।
बिल्कुल।
और ख़ास तौर से ये इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये उनका एक तरह से पॉलिटिकल उदय उसी समय होता है जब मोहम्मद अली जिन्ना भी अपने टू नेशन थियरी को प्रमोट कर रहे हैं। तो कैसे मौलाना आज़ाद अपनी पूरी ज़िंदगी में और उनकी आफ्टर लाइफ भी एक तरह से counter foil to Jinnah and two nation theory बन के रही। इसके बारे में जरा बताएँ।
इसके लिए मुझे थोड़ा सा थोड़ा वक्त हाँ, बैक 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 में जाना पड़ेगा क्योंकि आपने वो सवाल उनकी शुरुआती ज़िंदगी का किया जो जिस पर एक पूरा इस किताब में एक पूरा चैप्टर उनकी फॉर्मेटिव लाइफ पर है जो बहुत इम्पोर्टेंट है आ, आगे की उनकी ज़िंदगी के लिए।
जी बैक में जाना पड़ेगा बिल्कुल बिल्कुल। जी उनकी हाँ उनके परिवार का बैकग्राउंड का हाँ हाँ। जी।
और वो सिर्फ उनकी सोच के लिए नहीं बल्कि उनका जो मज़हब है, उनका जो इस्लाम है, जिसकी आप बात कर रहे हैं कि भाई इस्लामिक स्कॉलर थे, बिल्कुल थे, लेकिन वो एक एक ऐसे परिवार में पैदा हुए जहाँ इस्लाम एक डोमिनेंट एम्बियंस का हिस्सा था और उनके फादर मौलाना खैरुद्दीन सूफ़ी थे।
जी। जी।
लेकिन वो, ये मैं बार बार कहता हूँ, सूफ़ी अगर हम कहते हैं तो सूफ़ी का मतलब ये नहीं कि वो चिश्ती ऑर्डर के सूफ़ी थे।
हम्म।
चिश्ती जो ऑर्डर है वो बड़ा रिलैक्स्ड है, जहाँ म्यूज़िक का, जहाँ गाने बजाने का, जहाँ नाचने का ये का एक ट्रेडिशन है और उसमें उसको बुरा नहीं माना जाता।
जी। ट्रेडिशन है।
जो और सूफ़ी ऑर्डर्स हैं, नक्शबंदी, कादिरिया, सुहरावर्दी वगैरह, ये प्यूरिटन है।
ये थोड़े ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स हैं।
तो ये कादिरिया सूफ़ी, हाँ कादिरिया, हाँ या और थोड़ा प्यूरिटन, प्यूरिटन थे।
प्यूरिटन के वो बेहतर शब्द होगा। बेहतर शब्द होगा ऑर्थोडॉक्स है।
तो उस माहौल में मौलाना के लिए बड़ा मुश्किल था, क्योंकि जब मौलाना पैदा हुए अरब वर्ल्ड में, अरब मक्का में, हाँ अरब में पैदा हुए, सऊदी अरेबिया नहीं था उस वक्त तक, वो अरब था।
वो तो मक्का में शायद पैदा हुए थे हाँ। हम्म।
सऊदी अरेबिया तो बाद में बना उन्नीस सौ बत्तीस इकतीस में,
जी। और हम बात कर रहे हैं अठारह सौ अट्ठासी की।
अठासी की।
हाँ।
तो, <clears throat> तो उस वक्त मौलाना के फादर ने जो माहौल वहाँ देखा, क्योंकि ये भी लोग मुझे लगता है कम ही जानते हैं कि मौलाना का ताल्लुक़ तो दिल्ली से है।
जी।
मौलाना का परिवार दिल्ली से गया अठारह सौ सत्तावन से कुछ साल पहले, दिल्ली के रहने वाले थे, पुरानी दिल्ली के। और जाने के बाद, और गए इसलिए क्योंकि वो एक हिजरत का एक माहौल था, बहुत सारे मुसलमान अंग्रेज़ों की हुकूमत जब आने वाली थी यहाँ, तो उन्हें लगा कि यहाँ पर आ, हमें उतनी आज़ादी से ज़िंदगी जीने का माहौल नहीं मिलेगा, तो बहुत सारे जो पढ़े लिखे, हाँ पढ़ा पढ़े लिखे जो बहुत सारे लोग चले गए, तो उसमें से एक परिवार था इनका मौलाना का जो चला गया, यहाँ से गया।
जी। अठारह सौ सत्तावन की बात की बात है कि बहुत लोग चले गए यहाँ से।
वहीं जाकर उन्होंने शादी की।
हम्म।
शादी में अपने एक उस्ताद की की भतीजी से, कुछ लोग भतीजी कहते हैं, कुछ लोग बेटी कहते हैं, लेकिन वो अलग चीज़ है, उनसे शादी हुई और वो बड़े आलिम थे उस वक्त के, उनके उनकी ससुर।
उसके बाद मौलाना ने, मौलाना खैरुद्दीन ने कोशिश किया कि वो हिंदुस्तान वापस आ जाएं, और उनके इतने मुरीद थे फैले हुए, बहुत लोगों ने उन-, उनसे कहा कि आप हमारे शहर में आ जाइए, हम आपका पूरा ख्याल रखेंगे। तो उसमें एक फैमिली थी कलकत्ता की, बड़ी पै-, पैसे वाली फैमिली, मुसलमान, उन्होंने बाकायदा उनको बुलाया और वो उनका इनविटेशन एक्सेप्ट किया, अब कलकत्ता वाले हो गए।
हम्म, तो वहाँ चले गए। जी।
और वहाँ जब रहे तो, अ, मौलाना की उम्र छः सात साल थी उस वक्त जब आए लौट के। और अब पढ़ाई का सिलसिला जो आपने भी कहा जब शुरू हुआ, पढ़ाई का सिलसिला शुरू हुआ तो उस वक्त मौलाना के वालिद ने कहा कि साहब यहाँ मदरसे तो इस काबिल ही नहीं है कि मैं अपने बच्चों को पढ़ने भेजूं, क्योंकि वहाँ तो टीचर भी बड़े जाहिल हैं।
कि घर पे होम education जिसको बोलते हैं।
हाँ? और एक मौलाना खैरुद्दीन को ख़तरा होता था कि कहीं वहाँ भी असर ना हो जाए, क्योंकि वहाबियत के वो बहुत ख़िलाफ़ थे और उस पर उन्होंने बहुत लिखा भी था।
हम्म। अच्छा।
तो और इतने ख़िलाफ़ थे कि वो उसका असर मौलाना की ज़िंदगी पर पड़ा आगे, क्योंकि वो प्रिजुडिस, टोटली प्रिजुडिस्ड वहाँ भी, हाँ बहुत ज़्यादा।
वहाबी के खिलाफ, हाँ।
तो, तो मौलाना बहुत कुछ सुनते थे फैमिली में अपने, अपने वालिद से वहाबियों के ख़िलाफ़। तो जब टीचर अपॉइंट किए गए तो उन टीचर्स का इंटरव्यू मौलाना के फा-, फादर लेते थे कि अगर वो सही साबित होता है, सही है, हाँ, नहीं, नहीं पसंद आया तो उसको रिजेक्ट कर देते थे।
तो वो कोई टीचर पसंद नहीं आता होगा उनको,
तो वो, तो वो पहले खुद पढ़ाया, फिर कुछ टीचर्स जो उनको लगे कि ठीक है उनको अपॉइंट किया।
तो इसलिए खुद ही पढ़ाए वो, उनको पढ़ाया।
तारीफ़ की बात यह है कि मौलाना prove to be an autodidact, उन्होंने सब कुछ खुद पढ़ा।
Okay,
He taught himself, he taught himself philosophy, हाँ, taught himself philosophy, languages, Persian, no, he, वो तो अरब, हाँ बहुत सारी, बहुत अरब, अरब तो उनकी, अरबिक तो उनकी मातृभाषा है, लेकिन पर्शियन सीखी, उर्दू सीखी बाद में, उसके बाद फ्रेंच सीखी, उसके बाद अंग्रेज़ी सीखी, अंग्रेज़ी बोली कभी नहीं, हाँ हिंदुस्तान की भी सीखी, बंगला बोलते ही थे।
self taught person, बहुत भाषाएं जानते थे, अरबी तो थी, हाँ हाँ। हिंदुस्तान के भी तो बहुत सारे भाषाएं जानते थे।
तो ये, ये फिर एक, एक ऐसा इंसान उभर के आता है कि जो पंद्रह साल की उम्र में he becomes an editor of a paper.
जी।
और उसके मतलब मैं पढ़ाई लिखाई की बात कर रहा हूँ, आज के ज़माने में बहुत सारे यूट्यूब चैनल आपको मिल जाएंगे जिन पर ये कहा जाता है कि हिंदुस्तान की education का हाल बुरा इसलिए है क्योंकि एक जाहिल को आपने education मिनिस्टर बना दिया जिसके पास न डिग्री थी न सर्टिफिकेट था।
हम्म।
तो सर्टिफिकेट और डिग्री से आप education का पैमाना आप बना रखा है।
जी।
जिनके पास डिग्री और, और सर्टिफिकेट्स हैं वो क्या कर रहे हैं देश के साथ, ये हम सब लोग देखते ही हैं।
हम्म।
तो ये अफसोस की बात है कि हम, हम कुछ लोग इस तरह से सोचते हैं मौलाना के बारे में, लेकिन असली किरदार मौलाना का ये है।
उसके बाद मौलाना ने जो भी कुछ पढ़ा और सीखा वो अपनी education में अल हिलाल जो उनका अखबार निकलना शुरू किया 1912 में, उसमें वो एक कॉलम हुआ करता था साइंस पर, जिसमें वो एक्सरे पर पूरा एक ऐसे लिख रहे हैं, एक्सरे क्या होता है, मैरी क्यूरी पर एक पूरा एक ऐसे लिखा, मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म। हम्म बिल्कुल।
तो ये 1912 में 1912 में उनकी उम्र थी, ही वाज इन ट्वेंटीज़।
हाँ, तब तो चौबीस साल की मतलब रही होगी।
हाँ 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 तो ये ये इस इस उम्र में उन्होंने ये ये सब कुछ लिखना शुरू किया।
हाँ,
तो education से उनका जो लगाव था और साइंस से, वो इतना पुराना है। अच्छा, दूसरी चीज़ जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो आपने भी जिक्र किया अपने सवाल में के एक हिस्से में, कि मौलाना इतने इम्पोर्टेंट कैसे हो गए? हाँ, शुरू में जिन्ना के इस्लाम, हाँ जी, मैं ये कह रहा हूँ कि मौलाना ने 1912, 13, 14 में अल हिलाल निकला, उसके बाद पुलिस, ब्रिटिश सरकार ने उसको बैन कर दिया, उनकी उनकी जो वो थी सिक्योरिटी डिपॉजिट वो जब्त कर ली, दस हज़ार रुपये हुआ करती थी उस वक्त, टेन थाउजेंड।
जिन्ना के इस्लाम से भी परहेज था। जी।
तो फिर मौलाना ने कुछ दिन बाद एक और अखबार निकाला, अल बलाग,
हम्म।
वो भी कुछ दिन चला, वो भी वो भी जब्त हो गया, जब्त हो गया।
वो भी उन्होंने जब्त कर लिया। हाँ।
उसके बाद मौलाना को काला वहाँ भेज दिया, एग्जाइल में भेजा तीन साल के लिए, और ऐसी जगह भेजा जहाँ पढ़े लिखे लोग दूर दूर तक नहीं थे, ट्राइबल सोसाइटी हरांची के पास एक छोटा सा गांव था, वहाँ पर तीन साल मौलाना रहे 1919 के एंड तक, दिसंबर तक।
हम्म। जी। हम्म।
अब इस पूरे पूरे पीरियड में बहुत सारी रिपोर्ट्स ब्रिटिश सरकार की हैं, जहाँ पर ब्रिटिश सरकार ने मौलाना आज़ाद को के बारे में कहा कि he is one of the most dangerous persons in India.
हम्म।
मैं इसलिए उठा रहा हूँ ये सवाल कि उस वक्त तक मौलाना फॉर्मल फ्रीडम मूवमेंट में नहीं आए, कांग्रेस पार्टी भी ज्वाइन नहीं की है।
जी, तो बाद में करते हैं, खिलाफत के बाद।
वो वो डेंजरस इसलिए हुए क्योंकि उनकी राइटिंग सेडिशियस थी, seditious for the British government.
हम्म।
तो इतनी एंटी इंपीरियलिस्ट राइटिंग्स थी उनकी कि वो ब्रिटिश सरकार को मजबूर होकर एक तो तीन साल के लिए एग्जाइल में भेजना पड़ा और उसके बाद उनको डिक्लेयर करना पड़ा कि ये he is the most dangerous person in India.
जी। कि seditious.
तो ही वाज that important. जब निकल के आते हैं जेल से 1920 में, 29 दिसंबर को शायद वो निकलते हैं वहाँ से, तीन चार दिन रहते हैं वहीं पर, तीन जनवरी को 1920 को वो आते हैं बाहर, और उसके बाद महात्मा गांधी से पहली मुलाकात उनकी मुंबई में, बॉम्बे बॉम्बे में होती है।
हम्म। और तुरंत एकदम से राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल हो जाते हैं।
हाँ, एक दूसरे एक दूसरे से मिलने के बाद वो इतना इम्प्रेस करते हैं एक दूसरे को। Maulana was impressed by Gandhi Gandhi was impressed by by Maulana Azad. और gandhi बाद में कहते भी हैं कि मैं तो आपसे पहले मिलना चाहता था, मैं एक बार रांची के आसपास गया और मैंने बहुत कोशिश की मिलने की, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने मुझे इजाज़त नहीं दी।
लेकिन मिल नहीं पाए।
लेकिन वो मुलाकात हुई, उसके बाद फिर वो ज़ाहिर है कि फॉर्मली कांग्रेस फ्रीडम मूवमेंट में आए, खिलाफत आंदोलन चल रहा था, उसका हिस्सा भी रहे कुछ दिन।
फॉर्मली एक तरह से
और जैसे ही खिलाफत
कांग्रेस तेईस, उन्नीस सौ तेईस में शायद प्रेसिडेंट बने।
1923 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने, 35 साल की उम्र थी, यंगेस्ट कांग्रेस प्रेसिडेंट है, और 20 में ज्वाइन किया, 23 में प्रेसिडेंट बन गए।
यस जी।
और बनाए क्यों गए थे ये भी एक लोगों को मालूम होना चाहिए। उस वक्त कांग्रेस में बहुत आपसी झगड़े थे, दो गुट बने हुए थे, no changes, pro changes.
जी।
C R Das, Motilal Nehru एक तरफ थे और एक दूसरा ग्रुप था और, और लोगों का।
जी बिल्कुल।
उस झगड़े को निपटाने के लिए ये तय किया लोगों ने कि मौलाना आज़ाद से बेहतर आदमी कोई नहीं है जिसकी सब लोग इज्जत करते हैं, एक नौजवान पैंतीस साल के।
नहीं, और चौरी चौरा घटना के बाद gandhi जी ने थोड़ा बैक सीट लिया था तो उस
हाँ बिल्कुल। तो ये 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 और ये मौलाना के आने के बाद उस झगड़े को ख़त्म भी किया और ये सब लोग एक साथ रहे। तो ये भी एक उनका एक बड़ा पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन है कांग्रेस पार्टी के लिए और हमारी राष्ट्रीय आंदोलन के लिए भी।
जी। जी।
तो जिन्ना का जहाँ तक सवाल है, पूरे पीरियड में लाइक 1920 तक तो जिन्ना इज़ नॉट वेरी,
उसके बाद जितना प्रोमिनेंट होते हैं, मतलब खासतौर से late हाँ,
नहीं, not not only that, is not is not is not that sort of a rabid Muslim League.
वो तो काफ़ी बाद में जाके,
उस वक्त तो वो बहुत ही मतलब ऐसे थे कि कांग्रेस में भी इशू नहीं था उनके साथ बात करने में, और उनको भी कुछ ऐसी तकलीफ नहीं थी, वो थोड़ा बहुत चलता रहता था।
लेकिन मौलाना कभी भी मतलब जिन्ना एग्रेसिव पोजीशन लेने के बाद 1940 में लाहौर रेजोल्यूशन पास होने के बावजूद उसके बाद भी मौलाना मतलब उनका नेशनलिज्म कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ।
मौलाना मौलाना ने मौलाना के मौलाना के बारे में तो जिन्ना ने बाद में इतना कुछ बोला, ही वॉज ऑलमोस्ट एब्यूसिव मौलाना के बारे में, show boy of the Congress, agent of the Hindus, ये सब बोलते थे।
जी।
लेकिन मौलाना ने कभी भी कोई रिकॉर्ड आपको कहीं नहीं मिलेगा कि किसी भी इस कमेंट का जवाब, इस तरह के कमेंट का जवाब दिया हो। ही ऑलवेज रिमेन्ड सिविल, बिल्कुल कोई मतलब रिएक्ट ही नहीं किया जिन्ना के किसी भी कमेंट को या किसी भी इस तरह के रिएक्शन पर।
जी।
तो ये ये रिलेशनशिप रही, लेकिन वो ज़ाहिर है कि वो अपनी उस पर कायम रहे और कोशिश यही रही कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में मुसलमानों को कांग्रेस में शामिल किया जाए, क्योंकि ये एक, एक बड़ा एजेंडा था मौलाना के सामने।
एक बात बताइए, मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा समय नहीं है, मैं हमारे बातचीत को ख़त्म मतलब रैप अप करने की कोशिश कर रहा हूँ।
हम्म या या
पार्टीशन हुआ, पार्टीशन में बहुत हिंदुस्तान के तमाम आवाम को बहुत मेजर इमोशनल अपहीवल से गुजरना पड़ा। बहुत लोग यहाँ से पाकिस्तान चले गए, बहुत लोग पाकिस्तान से यहाँ आए। लेकिन एक और बहुत चैलेंजिंग जो डेमोग्राफिक ग्रुप था वो था उन मुसलमानों का जिन्होंने ये तय किया कि वो पाकिस्तान नहीं जाएँगे, वो अपने जन्म स्थान में, जन्म जिस जिस राज्य, जिस देश में पैदा हुए वहीं वो रहेंगे। तो उनके लिए मौलाना आज़ाद जैसे फिगर कितने ज़्यादा रीएश्योरिंग थे?
देखिए, ये बहुत बहुत ज़रूरी सवाल है और मैंने इसका इसके बारे में लिखा भी है इसमें।
जी।
उस पीरियड में अगर आप देखें तो मौलाना का एक बहुत ही क्लोज कोऑपरेशन था दारुल उलूम देवबंद के साथ।
जी।
दारुल उलूम देवबंद जो आज अपनी बहुत ही हास्यास्पद फतवों के लिए मशहूर है और बेगुनाह, उस वक्त वहाँ के जो लोग थे, जो जुड़े थे, वो आलिम लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे और बहुत सीरियस और सिंसियर किस्म के स्कॉलर्स थे और उनको मालूम था कि क्या, कैसा मुल्क के लिए क्या क्या ज़रूरी है।
उस समय बहुत नेशनलिस्टिक थे। जी।
तो उन्होंने उस पूरे इदारे ने मौलाना का साथ दिया और एक जो बड़ा तबका पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ख़ास तौर से दारुल उलूम से जुड़ा हुआ था और आज आजकल बड़ा पॉपुलर है ये वर्ड पसमानदा मुसलमान, जो पसमानदा मुसलमान थे बड़ी तादाद में और सुन्नी पसमानदा मुसलमान, वो देवबंद से, क्योंकि शिया तो शिया तो उससे उससे आज भी नहीं है, उस वक्त भी नहीं थे।
जी। हम्म। जुड़े हुए थे। जी बिल्कुल। हाँ, आज भी नहीं तब भी नहीं थे।
तो वो वो एक एक बड़ा तबका मौलाना के साथ था दारुल उलूम की वजह से। तो ये एक बड़ी स्ट्रेंथ थी। दूसरी चीज़, ये लोग अक्सर कहते हैं कि साहब मौलाना आज़ाद अकेले आदमी थे और मुस्लिम लीग ने पूरी कोशिश की ये दिखाने की कि ये तो मौलाना आज़ाद एक शो बॉय है जिसको कांग्रेस इस्तेमाल करती है, बाकी सारे मुसलमान तो हमारे साथ हैं, जो बिल्कुल गलत है।
हम्म। जबकि वास्तविकता ये नहीं थी, डेमोग्राफी तथ्य कुछ और बोलते हैं।
Not only that भाई, उस वक्त के जो लीडर हैं, आप शुरू से लगाइए ना 1919 जलियांवाला बाग से, सैफुद्दीन किचलू से लेकर और यूसुफ मेहर अली, अब अल्लाह बख्श समरू, अल्लाह बख्श समरू पर मैंने इसमें भी लिखा और अलग से एक आर्टिकल भी पहले लिखा था, जो सिंध के लीडर हुआ करते थे।
जी। आखिर तक। जी।
1940 में जो रामगढ़ कांग्रेस होती है और मौलाना आज़ाद प्रेसिडेंट हैं प्रेसिडेंट हैं और बड़ी बड़ी हिस्टोरिक उनकी तकरीर है, उर्दू में बोलते थे और उस तकरीर को nehru ने अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया, विच इज़ सो पोइटिक, जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है।
प्रेसिडेंट बनते हैं दोबारा। जी।
तो उसमें उन्होंने बहुत सी बातें कही मुसलमानों के बारे में, उनकी तारीख के बारे में और उनका रोल जो हिंदुस्तान में आज होना चाहिए उसके बारे में। उसी 1940 में मुस्लिम लीग ने
लाहौर रेजोल्यूशन पास किया।
डायरेक्ट लाहौर रेजोल्यूशन पास किया।
बिल्कुल।
तो दो बिल्कुल आमने सामने दो चीज़ें थी।
दो बिल्कुल अलग अलग पाथ तय हो गए।
अब तीसरी चीज़ तीसरी चीज़ जिसके बारे में लोग नहीं जानते, ना उसके बारे में बात करते हैं, वो है all India Azad Azad Muslim conference, जो दिल्ली में हुई 1940 में।
जी।
और जिसका ऑर्गेनाइज़र थे अल्लाह बख्श समरू, जो सिंध के एक लीडर थे, नौजवान लीडर थे उस उस, उस वक्त के, बड़े पॉपुलर लीडर थे पूरे हिंदुस्तान के अंदर, मुसलमानों में भी और नॉन मुस्लिम्स में भी।
जी।
उस आदमी ने दिल्ली में ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया against Muslim League, against partition, against Muslim League partition resolution.
हम्म।
और उस उस कॉन्फ्रेंस में उस उस वक्त 1940 में एस्टिमेट ये है कि पिछहत्तर हज़ार से एक लाख तक लोग इकट्ठा हुए। ज़ाहिर के सब मुसलमान थे।
जी।
तो इतनी बड़ी तादाद में सपोर्ट उस आज़ाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की थी। उसके साथ ऑल इंडिया मोमिन मोमिन कॉन्फ्रेंस और बहुत सारे जितने भी जिनको पसमानदा कहा जाता है वो सब लोग शामिल थे।
नहीं, आप जिस तरह से मौलाना आज़ाद को आप समझा रहे हैं, आप ये मतलब बहुत ही स्पष्ट किया कि मुसलमानों में मासेस उनके साथ थे, लेकिन ये एक दुर्भाग्य है कि एक गलत किस्म का इम्प्रेशन समझ में आया कि हिंदुस्तान का विभाजन हुआ तो मुसलमान वहाँ चले गए। इस चीज़ को इग्नोर किया गया कि ज़्यादातर मुसलमान तो यहीं रहे, ये देश उनका उतना ही रहा जितना हिंदुओं या फिर बाकी धर्म के लोगों का रहा।
देखिए बहुत सारी
और मौलाना आज़ाद के बारे में मतलब जितनी बात होनी चाहिए हिंदुस्तान में वो शायद कभी नहीं हुई है और आज के तारीख में तो नहीं हो रही है।
नहीं होती है।
तो आपके इस किताब से हम उम्मीद करते हैं कि दोबारा से एक फिर से हिंदुस्तान भर में इसका एक डिस्कशन हो।
बिल्कुल।
थोड़ी बहुत कोशिश हम लोगों ने की, हम लोग काफ़ी लंबे वक्त तक बात करते रहे, बहुत और समय से हम बात कर सकते थे, लेकिन पाबंदी होने के बावजूद कारण हम बात को यहीं रोक रहे हैं।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बहुत कुछ कर सकते हैं।
आपसे दोबारा फिर बातचीत करेंगे इरफान भाई।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।
तो ये थी मौलाना आज़ाद के बारे में बातचीत। जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है मौलाना आज़ाद और education, कि एजुकेटेड होने के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि डिग्री उठाना, क्योंकि हिंदुस्तान के पहले education मिनिस्टर कोई डिग्री वाले नहीं थे, लेकिन जो बुनियाद उन्होंने रखी वही हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान के एजुकेशनल सिस्टम को इतना आगे लेके आई जिसको आज खतरा है। धन्यवाद।